नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक विकलांग कैंडिडेट हैं और आपको रेलवे में फ्री पास चाहिए तो आपको क्या करना होगा। तो आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आप अगर विकलांग कैंडिडेट हैं तो आप रेलवे में यात्रा करने के लिए आपको फ्री पास के बारे में मैं बताने वाला हूं कि आप कैसे अपना फ्री पास बनवा सकते हैं और साथ में आप अपने एक अभिभावक को भी ले जा सकते हैं फ्री में, उसका कोई भी फीस नहीं देना होगा, कोई भी टिकट का पैसा आपको नहीं लगने वाला है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट देने होंगे और कैसे आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फोन के माध्यम से ऑनलाइन कर सकते हैं कि आपका फ्री पास मिल सकता है रेलवे में यात्रा करने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देखते हैं और फॉर्म को फिलअप करते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है दिव्यांगजन कार्ड, ठीक है, और यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दिव्यांगजन कार्ड की आपको लिंक मिल चुका है, तो इसी वाले लिंक पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दिव्यांगजन कार्ड एप्लीकेशन की आप ऑफिशियल वेबसाइट पे लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों आप एप्लीकेशन में लॉगिन होना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, उसी लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर डालना होगा, ठीक है, जो आपने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है उसी नंबर को डाल के आपको लॉगिन करना होगा, ठीक है। दोस्तों अगर आप इस वेबसाइट पे पहली बार हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है कि न्यू यूज़र वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है और आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि न्यू अकाउंट क्रिएट का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेट का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप अपने स्टेट को सिलेक्ट कर लेंगे। जिस भी स्टेट से आप रहने वाले हैं उस स्टेट को आप सिलेक्ट कर लेंगे, अपना स्टेट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आप अपने रेलवे स्टेशन को सिलेक्ट करेंगे, आप जहाँ से मतलब निकटतम आपका रेलवे स्टेशन जो भी है यहाँ पे आप अपना निकटतम रेलवे स्टेशन सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आइडेंटिटी वेरिफिकेशन विथ आधार दिया हुआ है, तो दोस्तों इसको आपको बंद कर देना है, ठीक है, यहाँ पे आप इसको बंद कर देंगे। और दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपको एप्लीकेशन नेम यहाँ से पूछा जा रहा है, तो आपको अपना नाम दे देना है, मोबाइल नंबर यहाँ पे भर देना है और यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक करके ओटीपी यहाँ पे भर देना है और यहाँ पे आपको एक मेल आईडी डाल देना है, अपना ईमेल आईडी डाल देंगे। और दोस्तों यहाँ पे आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका जेंडर है सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है डिसेबिलिटी प्रकार पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे चार डिसेबिलिटी प्रकार दिए हुए हैं। यहाँ पे दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि विजुअल यानी आप ब्लाइंडनेस है तो यहाँ पे ये सेलेक्ट करेंगे पहला वाला। और दोस्तों यहाँ पे मेंटली प्रॉब्लम दिया हुआ है तो अगर आप दिमागी हालत से विकलांग है तो यहाँ पे दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप किसी प्रकार से डिसेबल्ड है तो यहाँ पे तीसरा सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों इयरिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, अगर आपको कान से सुनाई उनाई नहीं देता है उस प्रकार का दिव्यांग है तो यहाँ पे आप इस तरह के सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो आप जिस प्रकार के विकलांग है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको सारा कुछ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको साइन अप पे क्लिक करना है, ठीक है, और आपको अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने सारा डिटेल्स यहाँ पे भर दिया हुआ है और यहाँ पे मैं कैप्चा कोड भी डाल दिया हूँ। यहाँ पे मैं साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। दोस्तों साइन अप पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं user registration successful, click OK and log in with registered mobile number. यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। ओटीपी यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ओटीपी आएगा, भर देंगे, ठीक है, और यहाँ पे आपको लॉगिन हो जाना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे ओटीपी भी मंगवा लिया हुआ है और यहाँ पे कैप्चा कोड भर दिया है। तो यहाँ पे मैं लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। दोस्तों जैसे ही लॉगिन पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा दिव्यांगजन कार्ड एप्लीकेशन यहाँ पे मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे लॉगिन हो चुका हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पे आपको एक कंसेशनल फॉर्म का ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ पे अप्लाई फॉर कंसेशनल कार्ड दिया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे कंसेशनल फॉर्म आपको सबसे पहले ज़रूरत है, इसको आपको ओपन करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे कंसेशनल फॉर्म ओपन हो जाएगा। ये दोस्तों आप अपने सीएमओ ऑफिस यानी आपका जहाँ पे विकलांगता का प्रमाण होता है वहाँ पे जाके आप अपने डिस्ट्रिक्ट में जाके इस फॉर्म को फिलअप करवाएंगे, ठीक है। जो डॉक्टर आपको प्रमाणित करेगा वही आपका ये कार्ड बनवा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जाएंगे अपने डॉक्टर के पास जिला अस्पताल में और सीएमओ ऑफिस में जाके आप अपने इस फॉर्म को फिलअप करवा के लेके आएंगे, ठीक है। तभी आपका कार्ड बन सकता है, भर के तभी आप अपने रेलवे के पास बना सकते हैं। तो दोस्तों इस फॉर्म को आप भरवा के लेके आएंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको अप्लाई फॉर कंसेशन कार्ड पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दिव्यांगजन एप्लीकेशन फॉर्म आपका ओपन हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपको कुछ डिटेल्स फिल करके आया हुआ है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका नाम है, मेल जेंडर है आपका आ चुका है, यहाँ पे ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर आपका आया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे कार्ड एप्लीकेशन डिटेल्स में यहाँ पे आपको भरना है कि दोस्तों सबसे पहले आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको भर देना है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ भरेंगे और यहाँ पे आप अपना फादर्स नेम भरेंगे और दोस्तों यहाँ पे आप अपना डिसेबिलिटी टाइप भर देंगे। अगर आप जन्म से डिसेबल्ड हैं तो यहाँ पे परमानेंट पे क्लिक करेंगे और अगर आप जन्म के बाद किसी हादसे में आपका विकलांग हो चुका है तो यहाँ पे आप टेम्पोररी पे क्लिक करेंगे, जो भी आप हैं जैसे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप अपना एड्रेस भर देंगे, आप अपना फुल एड्रेस भर देंगे, यहाँ पे आप अपना एरिया का पिन कोड भरेंगे, यहाँ पे सिटी भर लेंगे, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट अपना भर लेंगे और यहाँ पे आप अपना स्टेट भर लेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे अपलोड फाइल के बारे में बोला जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अलाउड किया गया है जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी, पीडीएफ, आप किसी भी फॉर्मेट में आप अपने फाइल को अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपकी साइज़ बताया गया है पाँच के बी से लेके मैक्सिमम छः सौ के बी तक आप फाइल की साइज़ रख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपना कंसेशनल फॉर्म सर्टिफिकेट यहाँ पे भरेंगे, जो आपने डॉक्टर से प्रमाणित करवा के लेके आया हुआ है अपने सीएमओ ऑफिस से, उसी को यहाँ पे आपको भर देना है, ठीक है।
और दोस्तों यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ्स अपलोड करना है, एक पासपोर्ट साइज आप अपना यहाँ पे फ़ोटो अपलोड कर देंगे। और दोस्तों यहाँ पे आप अपना डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे जो भी आपका प्रूफ है डेट ऑफ बर्थ प्रूफ यहाँ पे आप अपना भर देंगे, अपलोड कर देंगे। जो भी आपका बर्थ सर्टिफिकेट है या आप अपना आधार कार्ड भी यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप अपना फ़ोटो आईडी प्रूफ अपलोड करना है, तो दोस्तों यहाँ पे आप अपना कोई भी एक फ़ोटो आईडी प्रूफ अपलोड कर देना है। तो यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड कोई भी यहाँ पे एक फ़ोटो अपलोड कर देना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एड्रेस प्रूफ अपलोड करना है, तो यहाँ पे भी आप दोस्तों अपना एड्रेस प्रूफ भर देंगे, अपलोड कर देंगे। जो भी है आप अपना आधार कार्ड भर सकते हैं, आईडी प्रूफ भर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस कुछ भी है यहाँ पे आप अपना भर सकते हैं, ओके। फिर दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं details of concession certificate issued from government hospital. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपका प्रमाणित किया हुआ है कंसेशनल फॉर्म को, उसी सर्टिफिकेट के बारे में यहाँ पे आपको भरने होंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको कंसेशनल कार्ड इशू डेट यहाँ पे आपको भरना है कि कब का आपका इशू हुआ है आपका कार्ड, जब आपका फॉर्म भरा हुआ है जिस डेट में, उस डेट को यहाँ पे आपको भर देने हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको concessional card issuing hospital state भरना है, किस स्टेट में आपका कार्ड इशू हुआ है, तो किस हॉस्पिटल का है, आप जिस स्टेट में हॉस्पिटल है उस स्टेट का नाम आपको भर देना है। जिस स्टेट से आपने इशू कराया हुआ है तो उस स्टेट का नाम यहाँ पे आप भर देंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश में कराया हूँ तो उत्तर प्रदेश में मैं भर दे रहा हूँ, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको अपना इशू हॉस्पिटल भरना है कि आपके जो ज़िले में जो हॉस्पिटल इशू किया हुआ है उसी हॉस्पिटल का नाम यहाँ पे भरना है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको हॉस्पिटल का नाम पूछा जा रहा है, जो हॉस्पिटल से आपका इशू हुआ है उस हॉस्पिटल का नाम यहाँ पे आपको भरना है। तो आप उस हॉस्पिटल का नाम यहाँ पे भर लेंगे। और यहाँ पे दोस्तों डॉक्टर का नाम पूछा जा रहा है, जो डॉक्टर ने इशू किया है उस डॉक्टर का नाम यहाँ पे आपको लिख देना है, भर देना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको डॉक्टर का रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है, जो डॉक्टर ने आपके सर्टिफिकेट को इशू किया है उसका यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भर देना है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिसेबल्ड सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, लास्ट नाइन नंबर। तो जो आपका सर्टिफिकेट नंबर है, जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है या आपका यूडीआईडी कार्ड है, उसका लास्ट का आपको नाइन डिजिट यहाँ पे आपको भर देना है, इसमें आपको भर देना है, ओके। और दोस्तों यहाँ पे आपको सारा डिटेल्स भरने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है कि सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करना है। अगर सेव ड्राफ्ट पे क्लिक कर देंगे तो आप अगर चाहें तो इस फॉर्म को आज नहीं भर के कल भर भरना चाहते हैं तो कल सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका सारा डिटेल्स भरा हुआ आ जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि फाइनली यहाँ पे सेव एंड सबमिट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही सेव एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। आप उस रेफरेंस नंबर को नोट करके रख लेंगे और आपको हफ्ते से दस दिन में आपको अपडेट मिल जाएगा, ठीक है। तो आप उस प्रकार से आप अपने फॉर्म को भर के आप अपने जिला अस्पताल पे जाके आप अपने सर्टिफिकेट को इशू करा सकते हैं और आप अपने रेलवे में पास प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने रेलवे का पास फॉर्म भर सकते हैं और आप अपने यात्रा भी कर सकते हैं फ्री में।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।